आइए Shiv Shakti Sansar यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। वट Savitri कथा। आज हम आपको वट Savitri माता की कथा सुनाते हैं। वट Savitri व्रत ज्येष्ठ मास के कृष्ण पक्ष की मावस को संपन्न किया जाता है। वह स्त्रियों का महत्वपूर्ण पर्व है। इस दिन सत्यवान Savitri तथा यमराज की पूजा की जाती है। Savitri ने इसी व्रत के प्रभाव से अपने मृतक पति सत्यवान को धर्मराज से छुड़वाया था। आइए कथा। वट वृक्ष के नीचे मिट्टी की बनी Savitri और सत्यवान तथा भैंसे पर सवार यम की प्रतिमा स्थापित कर पूजा करनी चाहिए तथा बड़ की जड़ में पानी देना चाहिए। पूजा के लिए जल, मोली, रोली, कच्चा सूत, भिगोया हुआ चना, फूल तथा धूप होनी चाहिए। जल से वट वृक्ष को सींच सींच कर लेने, तन तने के चारों ओर कच्चा धागा लपेट कर तीन बार परिक्रमा करनी चाहिए। इसके पश्चात सत्यवान Savitri की कथा सुननी चाहिए। इसके पश्चात भीगे हुए चनों का बयाना निकालकर उस पर यथाशक्ति रुपए रखकर अपनी सास को देना चाहिए तथा उसके चरणों को भी स्पर्श करना चाहिए। मंद्र दे आइए कथा प्रारंभ करते हैं। मंद्र देश के राजा अश्वपति ने पत्नी सहित संतान के लिए Savitri देवी का विधि पूर्वक व्रत और पूजन करके पुत्री होने का वर प्राप्त किया। सर्वगुण संपन्न देवी Savitri ने पुत्री के रूप में अश्वपति के घर कन्या के रूप में जन्म लिया। कन्या के युवा होने पर अश्वपति ने अपने मंत्री के साथ Savitri को अपना पति चुनने के लिए भेज दिया। Savitri अपने मन के अनुकूल वर का चयन कर जब घर लौटी तो उसी दिन देव ऋषि नारद उसके यहाँ पधारे। नारद जी ने पूछने पर Savitri ने कहा, महाराज, धूमसेन सेन के पुत्र सत्यवान की कीर्ति सुनकर उन्हें मैंने पति रूप में वर्ण किया है। नारद जी ने सत्यवान तथा Savitri के ग्रहों को <clears throat> ग्रहण कर गणना कर अश्वपति को बधाई दी तथा सत्यवान के गुणों की भूरी भूरी प्रशंसा भरी पूरी की और बताया कि Savitri ने बारह वर्ष की आयु होने पर सत्यवान की मृत्यु हो जाएगी।
नारद जी की बात सुनकर राजा अश्वपति का चेहरा मुरझा गया। उन्होंने Savitri से किसी अन्य को अपना पति चुनने की सलाह दी, परंतु Savitri ने उत्तर नहीं दिया। आर्य कन्या होने के नाते जब मैं सत्यवान का वरण कर चुकी हूँ तो अब वे चाहे अल्पायु हो या दीर्घायु, मैं किसी अन्य को अपने हृदय में स्थान नहीं दे सकती। Savitri ने नारद जी से सत्यवान की मृत्यु का समय ज्ञात कर लिया। दोनों का विवाह हो गया। Savitri अपने शव ससुराल परिवार में के साथ जंगल में रहने लगी। नारद जी द्वारा बताए हुए दिन से तीन दिन पूर्व से ही Savitri ने उपवास शुरू कर दिया। नारद जी द्वारा निश्चित तिथि को जब सत्यवान लकड़ी काटने के लिए चला तो सास ससुर से आज्ञा लेकर वह भी सत्यवान के साथ चली गई। सत्यवान वन में पहुंचकर लकड़ी काटने के लिए वृक्ष पर चढ़ा था। वृक्ष पर चढ़ने के बाद उसके सिर में भयंकर पीड़ा होने लगी। वह नीचे उतरा। Savitri ने उसे बड़ के पेड़ के नीचे लिटा दिया। लिटाकर उसका सिर अपने जांघ पर रख लिया। देखते ही देखते यमराज ने ब्रह्मा के विधान के रूप में रेखा Savitri के सामने स्पष्ट की और सत्यवान के प्राणों को लेकर चल दिए। कहीं कहीं ऐसा भी उल्लेख किया जाता है, मिला है कि वट वृक्ष के नीचे लेटे हुए सत्यवान को सर्प ने डस लिया था। Savitri सत्यवान को वट वृक्ष के नीचे लिटाकर यमराज के पीछे पीछे चल दी। पीछे आती हुई Savitri को यमराज ने लौट जाने का उपदेश दिया। इसी पर वह बोली, महाराज, जहाँ पति कहीं पत्नी वहीं धर्म है, यही मर्यादा है। Savitri की धर्मनिष्ठा से प्रसन्न होकर यमराज बोले, पति की प्रेरणा के अतिरिक्त कुछ ही भाग लो। Savitri ने यमराज से सास ससुर की आँखों की ज्योति और दीर्घ आयु मांगी। यमराज यथास्तु कहकर उन्हें यथास्तु कहकर आगे बढ़ गए। Savitri भी यमराज के पीछा करती रही। यमराज ने अपने पीछे आती Savitri से वापस लौटने जाने के लिए कहा तो Savitri बोली, पति के बिना नारी जी जीवन की कोई सार्थकता नहीं। यमराज ने Savitri की पतिव्रता धर्म से खुश होकर पुनः वरदान मांगने के लिए कहा।
इस बार उसने अपने ससुर और राज्य वापस दिलाने का प्रार्थना की। तथास्तु कहकर यमराज आगे चल दिए। Savitri अब भी यमराज के पीछे चलती रही। इस बार Savitri ने यमराज से सौ पुत्रों की मां बनने का वरदान मांगा। तथास्तु कहकर जब यम यमराज आगे बढ़े तो Savitri बोली, आपने मुझे सौ पुत्रों का वरदान दिया है, पर पति के बिना मैं बिन माँ किस प्रकार बन सकती हूँ? अपना यह तीसरा वरदान पूरा कीजिए। Savitri की धर्मनिष्ठा, ज्ञान, विवेक तथा पतिव्रता धर्म की बात जानकर यमराज ने सत्यवान के प्राणों को अपने पास से स्वतंत्र कर दिया। Savitri सत्यवान के प्राण को लेकर वट वृक्ष के नीचे पहुंची, जहां सत्यवान के मृत शरीर रखा था। Savitri ने वट वृक्ष की परिक्रमा की तो सत्यवान जीवित हो गया। प्रसन्नचित्त Savitri अपने सास ससुर के पास पहुंची तो उन्हें नेत्र ज्योति प्राप्त हो गई। उसके बाद उनका खोया हुआ राज्य भी उन्हें मिल गया। आगे चलकर Savitri सौ पुत्रों की माता बनी। इस प्रकार चारों दिशाएं Savitri के पतिव्रता धर्म का पालन कीर्ति से गूंजता है। बोलिए शंकर भगवान की जय।